पिछले विडियो में हमने कॉग्निमेट्स पोर्टल जो की AI और मशीन लेर्निंग सीखने के लिए एक अच्छा प्लाट्फॉर्म है उसमें एक विजन बेस्ट मॉडल बनाया क्लारिफाई पोर्टल यूज करते हुए और जो मॉडल हमने ट्रेन किया वो था कैट्स वर्सिस डॉग्स जिसमें हमने कुछ कैट्स और डॉग्स की फोटोग्राफ्स अप्लोट करके एक AI मशीन को ट्रेन किया तो रिकेगनाईज कि अगर हम कोई नई इमेज डालेंगे तो यह सिस्टम आर्टिफिशल इंटेलिजन्स यूज करके डिटर्मिन करेगा कि जो हमने नई फोटोग्राफ्स डाली है वो कैट की है या डॉग की इस विडियो में हम इस AI मॉडल को यूज करते हुए एक प्रोग्राम लिखते हैं कोग्निमेट्स का कोड लैब जो है वो स्क्राच पर बिल्ट है तो बिल्कुल वैसे ही जैसे आप स्क्राच में जाके अलग-अलग एक्स्टेंशन्स वहां यूज करते थे उसी तरीके से आप सोच सकते हो कि कोग्निमेट्स भी जो है वो एक एक एक्स्टेंशन है पर यहां पर ध्यान देने वाली बात यह है कि केवल कोग्निमेट्स वेबसाइट पर जाके यूज होता है यानि कि अगर मैं scratch website पर जाके cognimates extension ढूड़ूँगा तो मुझे वो extension नहीं मिलेगा तो हम अब जो हमने AI model develop किया है जिसको हमने train किया है to recognize cats or dogs उसको हम यहां use करके देखते हैं तो सबसे पहले तो मैं यह sprite हटा के कोई more prediction type sprite ले रहा हूं just for the fun of it तो यह मैं एक wizard hat की sprite ले रहा हूं जैसे Harry Potter में वो hat बताती थी कि क्या होगा मैं assume कर रहा हूं कि आप scratch के यह जो programming blocks है इनसे familiar है अगर आप scratch के बारे में नहीं जानते हैं तो मैं suggest करूँगा कि आप मेरी जो scratch के उपर video tutorial series है उसको पहले देख लेए तो हम सबसे पहले events में जाके कह रहे हैं कि when green flag is clicked your vision blocks में आके सबसे पहले जो हमने अभी model हमारी जो API की है हमें पहले उसको setup करना है उसके बाद हमें establish करना है कि हम कौन सा training model यूज़ कर रहे हैं हमने अपने training model का नाम दिया था is it a cat or a dog और उसके बाद हम कह रहे हैं कि image का कोई हमको जो भी URL देंगे यहां पर उस URL में जो image होगी उसको देखना और उसके बाद जो भी ये image को देखेगा वो based on the training model वो बताएगा कि what is it that you see in the photo कि do you see a cat or a dog तो what do you see in this photo जो है वो एक variable की तरह यहां establish हो रहा है तो अब अगर हम एक program बना रहे हैं control में जाके हम एक if then conditional statement ले रहे हैं और यहां हम देखना चाहते हैं कि जो ये conditional statement है क्या इसमें जो भी image search हुई और उसका result आया जिसमें कि cats या dogs word जो होगा वो होगा हम चेक करना चाहते हैं कि उसमें क्या cats word है अगर cat word है तो हम program लिख रहे हैं कि say that's a cat for one second और इसी को हम duplicate कर सकते हैं और हम कह रहे हैं कि अगर जो भी image हम URL में जो भी image दिखेगी अगर वो dog है तो then you should say the system will go and say that's a dog for one second तो यह program को समझते हैं हम जो हमने clarify में model को train किया है photos डालके cats और dogs की हम उस AI model को यहां use कर रहे हैं और हम उस AI model को ऐसे use कर रहे हैं कि जब हम यहां पे कोई image का link डालेंगे तो यह program based on the API key and the image model देखेगा कि यह जो हमने URL डाला है वो cat है कि dog है तो यह एक cat की photograph का link है मैं यह copy कर के लिए जा रहा हूँ और मैं इसको यहां डालता हूँ तो हमारा program क्या करेगा यहां जो photo है उसको देखेगा हमारे AI model के against उसको test करेगा और बताएगा कि वो cat है कि dog है तो हम इसको run करके देखते हैं तो वो model कह रहा है कि that's a cat और likewise मैंने यहां पर एक dog की image का यह URL है मैं इस URL को copy करके ले जाके यहां paste कर रहा हूँ और मैं फिर इसको run करता हूँ तो हमारा system जो हमने अभी train किया है हमने उसको इस particular image में नहीं train किया है यही चीज समझने वाली है कि यह एक AI model पीछे use कर रहा है कि हम जो मर्जी इसको photograph दे रहे हैं उसको यह recognize कर रहा है कि whether it's a cat or a dog तो for example अगर मैं यह dog की image लेके test करता हूँ क्योंकि यह dog की image थी इसमें काफी clearly dog नजर आ रहा था पर इस image में dog बहुत clear नहीं है क्योंकि और बहुत कुछ चीजें यहां पर हैं तो image based AI को आपको समझने की जरूरत है कि यह human vision की तरह नहीं है कि हमारे को बहुत clearly समझ में आता है हमारी brains interpret कर पाती है कि यहां पर main cheese dog है पर computer के लिए यह केवल एक bunch of pixels हैं और इन bunch of pixels में वह मतलब निकालने की कोशिश कर रहा है based on the AI model that we have trained तो अगर मैं इस link को ले जाता हूं और इस link को test करता हूं तो वह कह रहा है कि it's a dog अगर यहां पर मेरे पास एक bird की image है मैं इस link को test करता हूं तो वह bird को भी dog बोल रहा है जो की ठीक answer नहीं है पर जहां जो मैं आपको पहले समझा रहा था कि AI models prediction का एक confidence score देते हैं तो हम इस program को improve कर सकते हैं यह कहते हुए कि या तो confidence अगर high है तभी कहना क्योंकि otherwise हम जो मर्जी image यहां डालेंगे उसको ये one or the other category में fit करने की कोशिश करेगा क्योंकि हमने प्रोग्रामी इस तरीके का बनाया है जिसमें केवल दो categories हैं तो अगर मैं यहां vision block में जाकर यह वाला block निकालता हूं कि how sure you are that this is whatever is the category name तो हम अगर इसको add करते हैं अपने program में तो मैं वापस looks में जाके इसको add करता हूं दौनों जगे और मैं कह रहा हूं कि say how sure you are that this photograph is a यहां पे हम कह रहे हैं cats और यहां पे हम कह रहे हैं dogs तो अब हमारी यही अभी भी यहां पे URL जो है वो bird का ही है और अगर हम अब test करते हैं तो कह रहा है that's a dog पर वो sure zero है यह important चीज है समझने वाली कि उसका confidence score जो है वो confidence level जो है वो zero है यह value zero to one vary करती है zero मतलब बिलकुल भी sure नहीं हूँ और highest will be one which will mean 100% sure है तो for example अगर हम यह cat का लेके जाते हैं वापस और हम यह cat का URL फिर से डाल रहे हैं और फिर हम model को run कर रहे हैं तो हमारा model कह रहा है कि that's a cat और कह रहा है कि one यानि 100% sure है कि यह cat है और अगर हम इस dog को test करते हैं तो वो कह रहा है कि वो 95% sure है कि यह dog है तो I hope आपको इस video से थोड़ा समझ में आया कि AI based system image recognition का काम कैसे करते हैं और अगर आप artificial intelligence को और जादा समझना चाहते हैं तो मैं suggest करूंगा कि मेरा एक जो artificial intelligence का video है वो आप देख लें ताकि आपको समझ में आए कि AI based systems और machine learning काम कैसे करते हैं कि यह दो कि दो बोड़ा कि अपको और मिसा कि में आपको तो आपको समाने क्रिस आपको